Subscribe करें it's time to knowing car channel को, बेल का आइकन ज़रूर दबाएँ मेरी न्यू अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Don't need an old man. Back and I'm better. You had to go back where you came from. Now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of
Hello friends, myself Mohammad Saif, welcome back to my channel it's time to knowing car. तो फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ Maruti Suzuki की celerio पे, और ये आप 2021 third generation वेरिएंट देख रहे हैं आप celerio का। ये आप top model देख रहे हैं Z X I plus, total four variant में आती है। बात करें इस कार के इंजन स्पेसिफिकेशन की तो 998cc का PETROL engine देखने को मिलेगा celerio में। पावर की बात करें तो 49 किलोवाट की पावर मिलती है इस कार में। टॉर्क मिलता है 89 न्यूटन मीटर का। टोटल फोर वेरिएंट्स में आती है Celerio, L X I, V X I, Z X I और Z X I plus. Z X I plus fully top model है जो आप देख रहे हैं, ये आप ZXi plus देख रहे हैं top model. V X I, Z X I और ZXi plus में ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है। बात करें इस कार के माइलेज की तो आपको अलग-अलग वेरिएंट्स का अलग-अलग माइलेज है। अगर ZXi plus की बात करें तो यहाँ पे 24.97 kmpl का एवरेज मिलता है आपको। बाकी के वेरिएंट की एवरेज डिटेल आपको स्क्रीन पे शो कर रही होगी। सबसे ज़्यादा एवरेज आपको VXI AGS में मिलता है 26.68 kmpl का, जो कि सबसे अच्छा एवरेज है। Maruti Suzuki की बेस्ट फ्यूल एफिशिएंट कार है celerio. यह है इस कार का फ्रंट लुक। फ्रंट लुक पहले से काफ़ी अलग है। पुरानी celerio और नई celerio की बात करें तो काफ़ी अंतर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे यूनिक हेडलैम्प्स हैं। तो आइए क्लोज जाके देखते हैं इस कार को। सबसे पहले यहाँ पे देखें तो आपको बीच में मिलता है सुजुकी का लोगो, जो कि क्रोम फिनिशिंग में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखेंगे तो प्लास्टिक की मैट ग्रिल्स देखने को मिलेगी। ये सिंगल क्रोम ग्रिल देखने को मिलेगा आपको, जो कि काफ़ी यूनिक है। डुअल पार्ट में बम्पर ग्रिल्स देखने को मिलेगी। यहाँ पे भी आपको ब्रैकेट टाइप में बम्पर ग्रिल देखने को मिलेगी।
यहाँ पे इसके हेडलैम्प्स विद इंडिकेटर, हेडलैम्प्स इसके काफ़ी यूनिक हैं, पहले से कोई मैच नहीं करता, ये बिल्कुल अलग लगते हैं। नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको फॉग लैम्प मिलेगा। फॉग लैम्प, दोनों फॉग लैम्प को कनेक्ट करने की कोशिश की गई है मैट ग्रिल से, जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रंट से। प्लेन बोनट डिज़ाइन मिलता है आपको यहाँ पे। यहाँ पे मिलते हैं वाइपर्स। बात करें इस कार की डायमेंशंस की तो आपको इस कार की लेंथ मिलती है 3.6 मीटर की, विड्थ मिलती है 1.6 मीटर की और हाइट मिलती है इस कार की 1.5 मीटर की। बात करें इस कार की टर्निंग रेडियस की तो 4.7 मीटर का टर्निंग रेडियस मिलता है इस कार का। 15 इंच के ब्लैक एलॉय व्हील्स का ऑप्शन मिलता है। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। लोअर वेरिएंट में स्टील व्हील का भी ऑप्शन है। 170 mm का ground clearance मिलता है आपको celerio में। 2435 mm का आपको wheel base में देखने को मिलेगा। यह इस कार का साइड लुक। साइड लुक काफ़ी कूल है इस कार का। फेंडर लाइन डिज़ाइन देखने को मिलेगी। यहाँ पे मिलते हैं आपको electronically adjustable and foldable outside mirror with indicator, auto fold function के साथ, plain roof, antenna, body colour door handle का ऑप्शन है रिक्वेस्ट बटन के साथ। स्मार्ट कीलेस एंट्री का ऑप्शन मिलता है आपको celerio ZXi plus में। कुछ इस तरीके का लुक देखने को मिलेगा साइड से। बी पिलर ब्लैक मिलता है आपको। यहाँ पे मैट फिनिश देखने को मिलेगी। और ये हैं इसके टेल लैम्प्स, ड्रॉप शेप के टेल लैम्प्स देखने को मिलेंगे। नॉर्मल बल्ब मिलते हैं, एलईडी का ऑप्शन नहीं है। और यहाँ मिलता है high mount stop lamp, washer, पीछे डिफॉगर और वाइपर का भी ऑप्शन है। यहाँ मिलता है सुजुकी का लोगो क्रोम फिनिश के साथ, tail gate opener request switch के साथ। और यहाँ मिलती है आपको celerio की बैजिंग। नीचे की तरफ देखें तो रिफ्लेक्टर और यहाँ पे सेंसर्स देखने को मिलेंगे दोनों तरफ। सेंसर्स की पोजीशनिंग काफ़ी अच्छी है और इस तरीके से लगता है आपका बैक लुक।
काफ़ी यूनिक लुक है इसका, अगर पुरानी celerio को देखें तो। नई celerio काफ़ी अलग लगती है पुरानी celerio के हिसाब से। तो आइए बूट ओपन करके देखते हैं कितनी boot space मिलती है। यहाँ पे मिलती है आपको रियर पार्सल ट्रे, जो कि काफ़ी वाइड है। 313 लीटर की boot space देखने को मिलेगी। नीचे मिलता है स्पेयर व्हील, तो काफ़ी अच्छी boot space आपको यहाँ देखने को मिलेगी 313 लीटर की। सिक्सटी फोर्टी का सीट स्प्लिट भी कर सकते हैं आप एक्स्ट्रा बूट के लिए। यहाँ से मैं इसको लॉक कर दूंगा। तो बात करें अगर हम celerio में fuel tank की, तो यहाँ पे आपको 32 लीटर का fuel tank मिल जाता है celerio में। बात करें इस कार के सेफ्टी फीचर्स की, तो यहाँ पे dual airbag, seat belt reminder, speed sensitive auto door lock, ABS, EBD, impact sensing auto door unlock, pedestrian protects, headlight levelling, rear window wiper, immobiliser, child lock, speed alert system, reverse parking sensor, idle start stop और हिल होल्ड असिस्ट जो कि ऑटोमेटिक में आता है। ये सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे आपको celerio में, जो कि काफ़ी अच्छे सेफ्टी फीचर्स हैं। तो बात करें इस कार में कलर ऑप्शन की, तो यहाँ पे टोटल सिक्स कलर में अवेलेबल है ऑल न्यू celerio। ये जो आप कलर देख रहे हैं ये है speedy blue, इसके अलावा glistening grey, arctic white, silky silver, solid fire red और caffeine brown जैसे कलर आते हैं celerio में। तो फ्रेंड्स ये सारी डिटेल थी आपकी celerio की एक्सटीरियर की और engine स्पेसिफिकेशन की, कलर्स की, सेफ्टी की। तो बात करें अब इस कार के इंटीरियर की, तो चलिए हम देखते हैं इस कार का इंटीरियर क्या-क्या फीचर्स आपको वहाँ देखने को मिलते हैं। मैंने ड्राइवर साइड डोर ओपन किया हुआ है, यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। डोर पे डिज़ाइन, यहाँ पे सिल्वर मैट फिनिश में डोर ओपनर देखने को मिलेगा। डोर माउंटेड आर्मरेस्ट जो कि काफ़ी छोटे साइज़ का है। नीचे की तरफ वन लीटर वाटर होल्डर और पेपर वर्क स्पेस देखने को मिलेगी। यहाँ पे स्पीकर मिलता है, स्पीकर का डिज़ाइन चेंज है पहले से। और यहाँ पे आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स और आ, साइड मिरर के कंट्रोल्स, ये सारे स्विचेस यहाँ से हटा दी गई है। डोर के पैनल पे कोई भी कंट्रोल्स नहीं दिया गया है। यहाँ पे विंड प्लेट मिलती है, टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन, यहाँ मिलती है AC vent silver matte finish में, जिसका लुक पहले से चेंज है। यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन और यहाँ पे orvm के कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। नीचे हेडलाइट लेवलर देखने को मिलेगा। बोनेट ओपन करने का लीवर, यहाँ पे मिलते हैं पेडल्स। ये इस कार की सीट्स फिक्स हेडरेस्ट के साथ। टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलता है सीट में भी। सीट में फैब्रिक डिज़ाइन देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी लाइट है। सीट हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिलता है, रिक्लाइन और हाइट एडजस्टमेंट दोनों है। ऐसी है इस कार की एंट्री। तो चलिए अंदर बैठ के देखते हैं इस कार में। यह है इस कार की की, बीच में सुजुकी का लोगो देखने को मिलेगा। लॉक अनलॉक करने का बटन दिया हुआ है यहाँ पे। स्मार्ट रिमोट की का ऑप्शन मिलता है celerio ZXi plus में, जो कि पहले नहीं आता था। यहाँ पे आपको मिलता है इस कार का इंस्ट्रूमेंट पैनल, जो कि सेम वैगनार के top model जैसा दिखता है। ऑन होने के बाद कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा आपको। लेफ्ट साइड में आपको वार्निंग लाइट्स मिलती है, बीच में आपको देखने को मिलेगा स्पीडोमीटर, और राइट साइड में आपको एक छोटा डिस्प्ले मिलता है राउंड शेप में, जिसपे कि आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। RPM meter, digital clock, fuel level indication, kilometre, trip A, trip B, average fuel economy, range, ये सारे फीचर्स शो करता है। हेडलैम्प को ऑन करते ही इसकी लाइट ऑटोमेटिकली डीम हो जाती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, ताकि आपको रात में कार को ड्राइव करने में कोई परेशानी ना हो। सुजुकी का लोगो मिलता है स्टीयरिंग पे, यहाँ पे एयरबैग की बैजिंग, यहाँ पे मिलता है आपको म्यूज़िक का कंट्रोल, कॉल्स के control, three spoke steering wheel मिलती है, यहाँ पे लाइट्स के कंट्रोल, वाइपर्स के कंट्रोल, और यहाँ पे आपको काफ़ी यूनिक एसी वेंट देखने को मिलेगा। क्रोम फिनिशिंग भी दी हुई है ब्रैकेट शेप में, जो कि काफ़ी यूनिक है। पहले ऐसा एसी वेंट नहीं आता था celerio में। और यहाँ पे आपको मिलता है 17.78 सेंटीमीटर का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम। यहाँ पे शो करता है एवरेज, जो कि 21.3 kmpl का शो कर रहा है। सपोर्ट करता है Android Auto, Apple CarPlay, USB, aux, FM, Bluetooth, ये सारे फीचर्स शो करता है। यहाँ से आप डिवाइस को पेयर करा सकते हैं।
और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलेंगे, फ्रंट पावर विंडो के कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लॉक करने का बटन और यहाँ पे हज़ार्ड लाइट कंट्रोल और यहाँ पे डोर लॉक अनलॉक करने का बटन दिया हुआ है। ये सारे कंट्रोल्स पहले डोर पैनल पे आते थे। यहाँ पे आपको नॉर्मल डायल टाइप एसी मिलता है। नीचे की तरफ देखें तो आपको मिलता है ट्वेल्व ई का चार्जिंग पोर्ट और यूएसबी ऑक्स का पोर्ट मिलता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये यूएसबी ऑक्स का पोर्ट है। और यहाँ पे मिलता है ट्वेल्व ई का चार्जिंग पोर्ट। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी स्पेस, यहाँ पे डुअल कप होल्डर देखने को मिलेगा। और यहाँ मिलता है फाइव मैनुअल ट्रांसमिशन और एक रिवर्स गियर के साथ गियर नॉब। क्रोम फिनिश देखने को मिलेगी राउंड शेप में। और यहाँ मिलता है हैंड ब्रेक सिल्वर नॉब के साथ। यहाँ मिलती है स्पेस। यहाँ पे मिलता है एसी वेंट। यहाँ पे डैशबोर्ड का डिज़ाइन काफ़ी यूनिक है, पहले ऐसा डैशबोर्ड नहीं था Maruti Suzuki Celerio में। ये स्पेस की तरह लगता है लेकिन ये डिज़ाइन है, ये आप अपने यूज़ में नहीं ले सकते हैं। काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है डैशबोर्ड का। यहाँ पे फिक्स हैंडल बार, यहाँ पे मिलता है मैट फिनिश में door opener, door mounted armrest देखने को मिलेगा छोटी साइज़ का। नीचे speaker, one litre bottle holder और पेपर वर्क स्पेस देखने को मिलेगी डोर पैनल पे। Co-driver side sunvisor में vanity मिरर का ऑप्शन मिलता है। Mic, cabin light, driver side sunvisor में टिकट होल्डर का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स चलिए रियर सीट्स पे बैठ के देखते हैं। यहाँ मैंने रियर डोर ओपन किया हुआ है, ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे भी। सिल्वर मैट फिनिश में डोर ओपनर, यहाँ पे डोर माउंटेड आर्मरेस्ट देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ वन लीटर बोतल होल्डर और स्पीकर मिलता है। और ऐसी मिलती है इस कार की एंट्री। एंट्री स्ट्रेट है इस कार की। यहाँ पे लेग रूम काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा celerio में। फिक्स हेडरेस्ट मिलता है आपको फ्रंट सीट पे और rear seat पे भी फिक्स हेडरेस्ट ही मिलता है। यहाँ पे आपको मिलते हैं रियर पावर विंडो के कंट्रोल्स जो कि बीच में दिए हुए हैं। यहाँ पे ब्लैक डोर का ऑप्शन है, आर्मरेस्ट मिलता है, नीचे स्पीकर और वन लीटर बोतल होल्डर मिलता है आपको। साइड पैनल से पावर विंडो हटा के बीच में कर दिया है। यहाँ पे भी आपको फिक्स हेडरेस्ट देखने को मिलेगा rear seat पे भी। पार्सल ट्रे मिलती है आपको जो कि काफ़ी वाइड है। फिक्स हैंडल बार मिलेगा आपको यहाँ पे।
और ऐसा दिखता है आपका डैशबोर्ड rear seat से, जो कि काफ़ी एग्रेसिव है। टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा डैशबोर्ड पे भी। तो फ्रेंड्स, बात करें इस कार के प्राइस की, तो इस कार का ex showroom price start होता है फाइव लाख रुपीज़ से। top model की कीमत है seven lakh rupees. On road price जानने के लिए आप नियरेस्ट डीलरशिप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस कार की बुकिंग ओपन हो गई है, आप नियरेस्ट डीलरशिप पे जाके इस कार को बुक करा सकते हैं। बात करें इस कार में स्पेस की, तो कंपनी ने इस कार में स्पेस को काफ़ी अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया है। बाहर से देखने पे ये गाड़ी उतनी स्पेसियस नहीं लगती जितना अंदर बैठने के बाद आपको लगेगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा मुझे इस कार में। बाकी आप नियरेस्ट डीलरशिप पे जाके इस कार की टेस्ट ड्राइव लेके अपना ओपिनियन कमेंट में शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था ऑल न्यू celerio 2021 का रिव्यू। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।